हाई परिकी इस किचल में आपका स्वागत है आज मैं आपको पिरेट्स में ध्यान देने वाली कुछ बात ये बताऊंगी और मैं अपने आपको कैसे फिट और स्मार्ट रखती हूं पिरेट्स के दिनों में ये आपको बताऊंगी लेकि मेरी इस वीडियो को देखने से पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें देखें पिरेट्स के दोरां ब्लीडिंग होने से शरीर में कमजोरी होती है इसलिए उस समय में आईरन और केशियम टॉनिक का एक एक चमच सुबा और शाम लेती हूं भारत में ज्यादा तर महिलाओं को शरीर में खून की कमी होती है इसका एक मुख्या कारण खाने में भोजन में आईरन की कमी होना है इसलिए आईरन को टॉनिक लेने से ये कमी दूर हो जाती है इसके अलावा पिरेट्स के दौरान में चाय कॉफी कम पीती हूं सुबा एक ही समय पीती हूं और फ्रूट्स खाती हूं और फ्रूट जूस पीती हूं सर्दियों में गाजर का जूस चुकंदर का जूस पीती हूं और गर्मियों में अक्सल मेंगो शेक पीती हूं इसलिए मेरी आपको ये सला है कि आप भी पिरेट्स के दोरान फ्रूट जादा खाए और फ्रूट जूस जादा पिए इसके साथ ही पिरेट्स के दोरान में हलका भोजन लेती हूँ जैसे दाल, चावल, दही वगेरे वगेरे मैं हेवी खाना नहीं खाती क्योंकि यह पजने में दिक्कत देता है पिरेट्स के दोरान में धीले ढाले कपड़े पहनती हूँ और दिन में दो बार नहाती हूँ इससे फ्रेशने बनी रहती है इसके साथ ही जब भी मैं पिरेट्स के दोरान बहार जाती हूँ तो मैं अपने साथ पैट्स रखती हूँ और आखी में सबसे महतोफूर बात कि आप पानी खूब पीए मैंने अकसे देखा है कि पिरेट्स के दोरान ओड़ते पानी कम पीती है क्योंकि उन्हें बार-बार बात्रूम जाना पड़ता है पर मैं पिरेट्स के दोरा पानी ज़्यादा पीती हूँ पानी ज़्यादा पीने से शरी में चूस्ती स्पूर्ती रहती है और स्मार्नेस भी बनी रहती है इसलिए आप पिरेट्स के दिनों में खुब पानी पिए और आखिर में आप पेस्ट चेलल को सब्सक्राइब जरूर करें